नमस्कार दोस्तों केसे हैं आपसे हैं स्वागत आपका एक बार्थी से हमारी यूट्यूब चैनल रेश्ट पुल गया हुआ आज हम बात करने वाले हैं चेनाब नदी के बारे में तो दोस्तों वीडियो सुरू करें इससे पहले चैनल को सब्स्राइब अवश्य करें अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगे तो इसे जादा से जादा लाइक एंड जादा से जादा से एंड जादा से जादा कमेंट अवश्य कोई इस वीडियो में हम जानेंगे चैनाब नदी का उद्ग मिस्थर लंबाई सहाइफ नदिया इस नदी के किनारे बसे सहर मिस रिस्ता इस नदी पर बरियोजना, इसके अन्य नाम, इस नदी पर बने हुए पूल, इतिहास, वरानिक कत्राओं के अनुसार, वो इसके संगम के बाहरे में आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को सुझू करते हैं। चिनाब नदी भारत और पाकिस्तान में बेहने वाली एक रमुक नदी है, और जल गनतों के हिसाब से यह नदी हिमाचल महजेश की सबसे बड़ी नदी है। चिनाब नदी के बारे में अगर बात की जाए, तो यह नदी जम्मुक असमिर से बेहती हुई, पंजाब राज में फ्रवेश करती है, और यह एक महतोपून नदी है। इस नदी का पानी सिंदू जल समझोते की सरतों के द्वारा भारत और पाकिस्तान में साजा किया जाता है। चिनाब नदी का उद्गम इस्थर यदि हम इस नदी के उद्गम इस्थर की बात करें तो इस नदी का उद्गम इस्थर हिमाचल म्रदेश के लाहूल इस्पीती जीले के बारा लाचा दर्वे के दक्षिन से चंद्रताल जील से चंद्रा नदी निकलती है और उत्तर से सुरजतार जील से भागा नदी निकलती है और आगे चलकर चंडरा नदी और भागा नदी आपस में मिलती है और फिर हिमाचल के लाहूल इस्पिती जीले के तांडी नामगिस्तान में ये दोनों नदीयां आपस में मिल जाती है वो इन दोनों के संगम से जो एक नदी बनती है उसे चिनाब नदी कहाई हो चिनाब नदी की लंबाई यदि हम इस नदी की कुल लंबाई की बात करें तो यह नदी अपने उद्गम स्थल से निकल कर 960 किलो मिटर का सफ़ते करती हुई आगे चलकर सतलूज नदी में समाईच हो जाती है इस तरस से इस नदी की कुल लंबाई 960 किलो मिटर मिटर यदि हम चिनाब नदी की सहाईज नदियों की बात करें तो इस नदी की अन्यक सहाईज नदिया है जो की इस तरस जैसे की कि माजबंदर नदी, रावी नदी, सोहर नदी, भूट नाला नदी, ठिरोट, मुनावार वाली नदी, मिया नाला, सेचर नाला, और जेलम नदी आदी इस की हमुक सहाईज नदियां थे चिनाब नदी के किनारे बसे हुए सहर भारत देश में इस नदी के किनारे बसे हुए है जो की इस तरह से है थोरोट, पूर्थी, उदैपूर, रामबंब, पिंडाग, किलर, बंदरकूर, अकनूर, डोड़ा, आती, सहर इस नदी के किनारे बसे हुए है चिनाब नदी की विसेशता है कि यह नदी हिमाचल प्रदेश के चमबा जिले से संसारी नाला से कसमे की पोडर घाटी में प्रवेश करती है और इस तरह इस नदी के आश्वास की जन जाती को स्वांगला कहा जाता है यह नदी सिंदू नदी की एक सहाऊफ नदी भी है और भारत के अखनों से पाकिस्टान के सियाल वोड में प्रवेश करती है कहा जाता है कि गुरु वसिष्ट की समाधी इस्था तांडी में इस नदी के तक पर इस्थी थे और महाभारत से संबंदी जो पदी का अंतिम संसकार भी तांडी में हुआ था यह नदी हिमाचल प्रदेश के लाहूल इस्पिती और चंबा जिले से बहती और जल गनत्यों के हिसाब से यह नदी हिमाचल प्रदेश के सबसे बड़ी नदी अब हम बात करने वाले हैं जिनाब नदी परियोजनाओं के बारे में तो इस नदी पर अनेक बान बने हुए हैं जिनका किसी निस्टी तुदेश के लिए निर्मान किया गया है जैसे कि हिमाचल मदेश में परियोजना तो हिमाचल मदेश में इस नदीवर अने परियोजना है नमबर एक छटू परियोजना नमबर दो ठीरोट परियोजना नमबर तीर सेली परियोजना नमबर चारज रावली परियोजना अब अगर जम्मुकस में परियोजना की बात की जाए तो नम्बर एट बगलिहार बांध दूल हस्ती परियोजना सलाल परियोजना चिनाब नदी के अन्यनानिया इस नदी को अनेक नाम से जाना जाता है हिमाचल प्रदेश के लाहूल इसकुती से चंद्रताल जील से चंद्रा नदी और सोरजताल जील से भागा नदी निकलती है और आगे चलकर यह दोनों आपस में मिल जाती है जहां पर इसे चंद्र भागा नदी कहा जाता है चंद्र भागा नदी के अलावा इसे चंद्रा नदी भागा नदी, इसक मती नदी, असकीनी नदी और पंचनक भी कहा जाता है चिनाब नदी पर बने पूल भारत में जम्मु कस्मिराज के रियासी जिले के बकल और पुरी के बीच में रिल्बे पूल बनाया जा रहा है जो की विस्टो का सबसे उंचा पूल है और इस पूल की पूल हुचा ही 369 मिटर है जो की एपिल टावर से उंचा है इसके अलावा चिनाब नदी पर वो प्याने पूल मनाए गए हैं जो की इस तरह से है नमबर एक चिनाब ब्रीज, चिनियोत ब्रीज, चुन्द ब्रीज चिनाब नदी का इतिखास इस नदी को प्राचिन समय में भातिये लोग इसक मती और असकिनी के नाम से जानते थे और यह एक महतोपूर्ण नदी है पुराणी कथाओं के अनुसर जिनाब नदी प्राचिन कथाओं के अनुसर इस नदी का काफे महतो है और यह नदी एक उसे इस नदी है इस नदी से संबंदित अने क्रकार की कहानियां भी कही जाती है कहा जाता है कि सोनी महिवाल और हीर रांजा इसी नदी से संबंदित है और सोनी महिवाल भी इस नदी से संबंदित है जिन को आज प्रेम के लिए जाना जाती है कहा जाता है कि सोनी और महिवाल का फ्रेम इसी नदी के किनारे हुआ था और वे इसी नदी के किनारे मिलते थे जो कि अपने फ्रेम के बल पर हमेसा के लिए अपना नाम अमर कर दे है चिनाब नदी का संगम यदि इस नदी के संगम की बात की जाए तो यह नदी बारालाचा दर्वे से निकलती है और आगे चलकर लगबर 960 किलामेटर का सफर तै करते हुए अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग नाम से जानी जाती है और फिर आगे चलकर यह नदी सतलूज नदी में समाहित हो जाती है इस नदी के सतलूज नदी में मिलने के बार थोड़ी दो जाकर सतलूज नदी भी पाकिस्तान के मिठान कोट में सिंदू नदी में समाहित हो जाती है उसके बाद आगे चलकर सिंदू नदी अरब सागर में मिल जाती जाती जिस इस्थान पर सिंदू नदी से ये सबी नदियां मिलती है उसे पंचनत पहा जाता धन्यवाद